मेरा पिछला वीडियो जो कि एक wifi nan scan application के ऊपर था, जिसमें मैंने बताया था कि वो एप्लीकेशन एक बार अगर डेवलप हो गया तो किस तरीके से काम करेगा और किस तरीके से हम विदाउट इंटरनेट लोकल सर्विसेज को एक्सेस कर पाएंगे, चाहे वो किसी भी तरीके का काम क्यों ना हो। लेकिन उस पर आप लोगों के काफ़ी सारे रिस्पॉन्स आए जिसमें आपने ये बोला कि ऐसा कोई एप्लीकेशन नहीं है या ऐसा कोई एप्लीकेशन बन नहीं सकता है जो कि विदाउट इंटरनेट काम करे, ये एक बकवास है। तो दोस्तों उसी चीज़ को और क्लियर करने के लिए, उस चीज़ को और अच्छे तरीके से समझने के लिए मैं ये वीडियो आप लोगों के लिए लेके आया हूँ, जिसमें मैं क्वेश्चन और आंसर के तौर पे आपसे डिस्कस करूंगा और आपको बताऊंगा कि वाकई में ये चीज़ फिजिबल है और इसके ऊपर काम हो रहा है। Hello friends, welcome back once again to Inspireworks. दोस्तों wifi nan scan application क्या है, आज इस चीज को हम क्वेश्चन एंड आंसर के तौर पे समझते हैं, वन बाय वन करके ब्रेक करके कि हाँ वाकई में एप्लीकेशन है कि नहीं, ये विदाउट इंटरनेट काम करेगा तो किस तरीके से करेगा और इसमें जो यूज होने वाली टेक्निक्स है, जो चीज़ें हैं, जो भी प्रोटोकॉल्स हैं, क्या वो ऐसा कोई प्रोटोकॉल एग्जिस्ट करता है कि नहीं करता है। डिस्क्रिप्शन में मैंने सबके लिंक दिए हैं, वहां पे जाके आप इस चीज़ को चेक कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले चलिए हम एक इस डायग्राम को देख लेते हैं। ये एक ऐसा डायग्राम है जो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है, आप लोगों के लिए ईज ऑफ अंडरस्टैंडिंग के लिए बनाया है। ये एक डायग्राम आप देखेंगे तो आपको बहुत सारे कंपोनेंट्स इसमें दिखेंगे। मैं इसे वन बाय वन करके सारे चीज़ों को एक्सप्लेन करूंगा, बताऊंगा लेटर ऑन। लेकिन सबसे पहले चलिए हम ये जानते हैं कि जो wifi nan scan application है, क्या ऐसा कोई एप्लीकेशन गूगल प्ले स्टोर पे है? जी हाँ, बिल्कुल है, और ये गूगल के हेल्प से डेवलप किया जा रहा है <clears throat> और जो टेक्नोलॉजी इसके लिए काम कर रही है that is nan. अगर आप जो है एंड्रॉयड डेवलपमेंट के वेबसाइट पे जाएंगे तो वहां पे इसकी सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। And there are lots of other sources, चाहे वो मीडिया हो या फिर बहुत सारे आर्टिकल्स हो जिसमें इस तरीके की एप्लीकेशन का जो है न्यूज़ आ रही है या उसके बारे में लिखा जा रहा है, तो आप उस चीज़ को भी जरूर चेक करें। तो ये कोई फेक नहीं है या ऐसा एप्लीकेशन नहीं है कि जो फिजिबल नहीं हो सकता है, बहुत जल्दी बहुत ऐसा होगा। क्योंकि अगर आप लोगों ने एक एप्लीकेशन, मुझे नाम आज भी याद है, अगर यूज़ किया हो तो उसका आपको टेक्निक पता होगा कि वो एप्लीकेशन किस तरीके से काम करता था। शेयर it करके एक शेयरिंग ऐप आता था जो कि हम अपने मोबाइल में डाउनलोड करते थे और बहुत ही फास्ट वो डाटा एक मोबाइल से दूसरे मोबाइल में ट्रांसफ़र करता था। जब हमें ह्यूज डॉक्यूमेंट या मूवीज़ अपने दोस्त को भेजना होता था या किसी से लेना होता था तो हम उस चीज़ का इस्तेमाल करते थे। तो क्या वो इंटरनेट का यूज़ करता था? जी नहीं, वो शेयर it application जो है वाईफाई सॉफ्ट एक्सेस पॉइंट का यूज़ करता था और उसके थ्रू जो है अपने आसपास के एरिया में जो भी वाईफाई पे उस शेयर it application पे एज अ सब्सक्राइबर अवेलेबल हैं उनको वो स्कैन करता था और फिर हम उससे कनेक्ट करते थे और वो डाटा बहुत fast two M B P S के अराउंड में उसकी स्पीड थी और उससे वो डाटा बहुत जल्दी ट्रांसफर हो जाता था। तो दोस्तों ये एप्लीकेशन wifi nan scan भी कुछ इसी तरीके का एप्लीकेशन है जिसपे काम चल रहा है, लेकिन इसमें केवल हम एक दूसरे से डाटा ही ट्रांसफर नहीं करेंगे, बहुत सारे सर्विसेज को लोकल डिस्कवरी जिसे कहते हैं उस चीज़ को एक्सेस कर पाएंगे। अब हम चलिए इस डायग्राम पे बढ़ते हैं जो डायग्राम मैंने आपको दिखाया था। अगर ये आप डायग्राम देखेंगे तो इसके अंदर आपको बहुत सारे कंपोनेंट्स दिखने को मिलेगा, P one, P two, S one, D one, D two. तो ये सारे कंपोनेंट्स है क्या, मैंने आपकी अंडरस्टैंडिंग के लिए यहाँ पे डिस्क्रिप्शन भी इसके दिए हैं कि क्या क्या है। ये एक लोकल डिस्कवरी है। ये जो आपको सर्कल दिखाई दे रहा है, मैंने सर्कल वन मीटर स्क्वायर का लिया है। इसमें ये आपको मैंने समझाने की कोशिश की है कि ये एक जो है लोकल एरिया हमारे आसपास है। अगर हम इसके मिडिल में खड़े हैं तो ये हमारे आसपास जो है ये एक लोकल एरिया है जहाँ पे बहुत सारे सर्विसेज अवेलेबल है हमारे लिए, चाहे वो गैराज की सर्विस हो, चाहे रेस्टोरेंट की सर्विस हो, या किसी और तरीके की सर्विस हो, या कोई हमारा दोस्त हो जो हमें कोई डाटा या कोई फाइल शेयर करना चाहता है, या प्रिंटर्स हो जिसको हम एक्सेस करके प्रिंट देना चाहते हैं। तो ये सारे एप्लीकेशन क्या है, एक वाईफाई नेटवर्क nan नेटवर्क के ऊपर अवेलेबल है। उसके डिस्कवरी के थ्रू ये सारे डिस्कवर हो रहे हैं और ये सारे लोकल सर्विसेज उसके ऊपर जो है अवेलेबल है, जिसको हम एज अ सब्सक्राइबर जब चाहे तब एक्सेस कर सकते हैं और इसके लिए हमें किसी भी इंटरनेट की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको याद हो तो wifi nan scan application के ऊपर दो टर्मोलॉजी के ऊपर जोर दिया गया है। पहला one publisher and the second one is subscriber. तो पब्लिशर कौन होता है? पब्लिशर वो होता है जो कोई भी कंटेंट है वो पब्लिश करता है। लाइक that कि मैं एक यूट्यूबर हूँ, मैं अपना यूट्यूब वीडियो पब्लिश करता हूँ तो I am a publisher. और अगर आप व्यूअर्स हैं तो you acting as a subscriber, जो उस चीज को देखते हैं या उस चीज को कंज्यूम करते हैं। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे ये है कि इंटरनेट हटा हुआ है। मैं एक पब्लिशर हूँ, मैंने किसी चीज को wifi nan scan application के ऊपर पब्लिश कर दिया तो उससे जुड़े जितने भी आसपास के लोग हैं जो लोकल डिस्कवरी में होंगे वो उस चीज को एक्सेस कर सकते हैं, देख सकते हैं। हम अब बात करते हैं दूसरे कंपोनेंट सब्सक्राइबर की। तो सब्सक्राइबर कौन था? सब्सक्राइबर वो बंदा है जो अपने लोकल एरिया के नेटवर्क में, जो कि एक wifi nan scan application के ऊपर है, वहां पे वो किसी भी सर्विस को कंज्यूम करना चाहता है, उसको एक्सेस करना चाहता है, चाहे वो रेस्टोरेंट के सर्विस की फैसिलिटी हो, गैराज की फैसिलिटी हो, या कुछ भी ऐसा जो कि उस wifi nan scan application के ऊपर अवेलेबल है।
तो ये दो टर्मिनोलॉजी जो यूज की गई है, अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे तो आपको शेयर it की टर्मिनोलॉजी से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर लगेगा, जिसमें एक बंदा शेयर it के एप्लीकेशन को खोलता था और उससे through data as a host जो है वो डाटा ट्रांसफ़र करने की कोशिश करता था, और दूसरा बंदा एज अ क्लाइंट उससे कनेक्ट <clears throat> होने की कोशिश करता था और वो एक रडार की तरह जो है वहाँ पे उस चीज़ को स्कैन करता था और जब वो उस पॉइंट पे मिल जाता था तो उससे कनेक्ट करके उस डाटा को शेयर करना स्टार्ट कर देता था। तो लोकल डिस्कवरी के अंदर जो ये wifi nan scan application develop करने की कोशिश की जा रही है, कुछ ऐसा ही इसका एक मॉडल है, एक स्ट्रक्चर है, जिसमें जो है हम रडार की तरह जो है एक एरिया को उसको जो है स्कैन करेंगे और वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट जो पब्लिशर अवेलेबल होंगे उनके थ्रू हम कनेक्ट करके ये जानने की कोशिश करेंगे कि उनके पास कौन सा ऐसा सर्विस अवेलेबल है जो हमारे लिए फ़ायदेमंद हो। तो होप सो दोस्तों कि अब ये सारी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी और ये सारी चीज़ें रियल में है और ये चीज़ इम्प्लीमेंट हो सकता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि विदाउट इंटरनेट हम किसी भी चीज़ को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। पहले भी हमने किया है, लेकिन उसका मोड जो था, उसका प्रोटोकॉल जो था, उसका वे ऑफ ट्रांसफरिंग जो था वो डिफरेंट था और यहाँ पे जो चीज़ें होने वाली है that is totally different. अभी के टाइम पे जो wifi nan scan application है उसके अंदर ये कोशिश की जा रही है कि हम सबसे पहले एक्यूरेटली दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस मेजर कर पाए, ताकि हमें ये फिजिबिलिटी पता चल पाए कि कितनी देर तक जो है या कितने डिस्टेंस तक जो है एक wifi nan scan application बहुत ही अच्छे तरीके से काम कर सकता है। एक बार ये चीज़ अगर डेवलप हो गई तो वो सारी सर्विसेज भी हम उसके ऊपर लाना शुरू कर देंगे, ताकि उसका हम इस्तेमाल कर सके, उसका यूज कर सके, वो भी without internet. So friends, thanks a lot for watching. अभी भी आपको कोई कंफ्यूजन है तो अपने कमेंट के थ्रू मुझे बता सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने सारे लिंक्स दिए हैं जहां पे आप जाके इसे चेक कर सकते हैं, इसकी ऑथेंटिसिटी को पता कर सकते हैं। गूगल प्ले स्टोर पे जो ये nan scan application available है उसको आप जाके चेक कर सकते हैं थॉरो आउट, फिर आपको वो सारी जानकारी मिल जाएगी और सारा ऑथेंटिकेशन आपको मिल जाएगा। लेकिन जाते जाते आपसे एक सवाल, कुछ इसी तरीके के मॉडल पे बाहर की किसी एक कंट्री में जो है बहुत ही अच्छे तरीके से लोकल शेयरिंग का इस्तेमाल किया जा रहा है। हालांकि वो अभी इंटरनेट बेस्ड ही है, लेकिन बहुत ही अच्छे तरीके से एक लोकल शेयरिंग का यूज किया जा रहा है, जिसके अंदर जो लोकली लोग हैं, आसपास के लोग हैं, वो एक दूसरे से अपने सामान का शेयरिंग करते हैं। मान लीजिए किसी के पास टूल नहीं है तो उसके साथ टूल को शेयर कर लिया, किसी के पास सीडी नहीं है तो उसका सीडी को शेयर कर लिया, और उस एप्लीकेशन से वो कनेक्टेड हैं और एक दूसरे को हेल्प आउट करते हैं rather than going and buying things. जिस चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं है लॉन्ग टर्म के लिए, उसे हमें खरीदने से अच्छा है कि हम अपने पड़ोसी से लेकर के उसका इस्तेमाल करें। तो आप मुझे उस कंट्री का नाम बताइए जहाँ पे ये एक मॉडल चल रहा है। Thanks a lot for watching.